अलवे नवश्कार मेंकू वास्तु इट्सपॉंड इन इस्ट्रोंगे डॉक्टर वेशारी गुप्ता आंज में आप तो बताने बारी हूं कि वास्तु के रूसार आपको वॉन ग्रॉक्स कहां पर नदारें जाएगे इसा कहा जाता है कि अगर हम अपने वॉन ग्रॉक्स को वास्तु के रूसार सही दिशान में जाते हैं तो हमाना जो समय है वो न्यां पच्छा मोले रगता है तो आएए जानते हैं कि locks जोने वो कैसी ओनी चाहेंगे, कहां पर लबी चाहेंगे और कहां पर नहीं लबी चाहेंगे वास्तु शास्त्र के लो सारपी ऐसे कहा जाता है कि आतरी खनफी जो one lock से उनको हमेशा नॉर्थ या फिर नॉर्थ और यीस्ट या फिर इस्ट की बॉर्ट पे नदाएं अगर आप अपने बॉर्ट ग्लॉक्स को North East में लगाते हैं तो overall prosperity आती हैं North में लगाते हैं तो incoming money और career opportunities आती हैं पारदर East में लगाते हैं तो आपका name, fame, reputation, social networking सब कुछ बढ़ने लगता है वासुशास्तो में ये कहँ जाता है ति कभी वी अपने बॉर्ट ग्लॉक्स को South collaboration में नहीं लगाना चाहिए क्योंकि इस्से नमारी तरह में रह लगा सकता है खासकर अगर हम अपने बॉर्ट ग्लॉक्स को समच में लगते हैं अब फ़रों उनसे पूछते हैं कि वाल ग्रॉप की शेप क्या होनी चाहिए वैचे ततरम वास्तों की माने तो सर्फीर और डिक्टान्वीलर जो क्लॉप्स होती हैं उनको वास्तों के मसार काफी शुप माना जाता है और ये कहा जाता है कि धर में ट्रायाइन्वीलर शेप की जो वाल ग्रॉप्स हैं उनको रवाना कंपीर्टी अवाइड करना चाहिए यही नहीं जो पेंडिलम वाली जो प्लॉप्स होती है जिसमें घंटा जैसा पेंडिलम लगा होता है वो भी वास्तों शास्त्र के परसाता की अच्छी मानी जाती है क्योंकि जैसे ही आन घंटे पे वह पेंडिलों के गूमने से आवाज आती है तो एट बंस दे हम प्रेजिंट में आजाते हैं और साथ इंबार लाइफ में भूब्मेंट और मोमेंटम आने लगता है अब तरिवर वन से यह भी पूछते हैं कि जो वर्ट लॉप से उसका मटेरियल क्या होना चाहिए आप वर्ट लॉप तो किसी ने मटीरियल में ने सकते हैं लेकिन अगराट वोडल कॉपर या फिर सेवर तरफ की वर्ट लॉप्स नेते हैं तो उनको वास्तों के विसारा अच्छा माना जाता है और आप इनको सानी से नौर्ट नौर्ट लीस्ट और इस्ट के जोन में ठादा सक इस पार द्यान वेक्ते की वर्ट लॉप्स तो कभी भी साउट पर वेस्ट गोर्ण में ना लटाएं